मुनावर ने मनारा को किया कैप्टेंसी के रेस दे बाहर वहीं अभिशेख सामर्थ के उपर उठाते हैं हाथ जी हाँ दोस्तों मैं हूँ श्रेदा कनो जी और आप देख रहें मुझे बॉलिवुड हेल्प लाइन पे आज एक बर फिर मैं आपके सामने बिग बोस सेवेंटी के नए अपडेट के साथ यहाँ उपस्ते हूँ और बताती हूँ तीन जनवरी यानि आज के एपिसोट में क्या कुछ दिखाया जाएगा आपको बता दे कि जहां बिग बोस ने घर के सदस्यों को एक बर फिर कैप्ट बनते हैं जिए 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 दोस्तों आपको बता दे कि बिग बोस ने घर के सदस्यों के सामने कैप्टेन से टास्क रखा है और इस टास्क के ऑथोरिटी यानि पावर पूरी तरीके से बिग बोस के एक्स कैप्टेन के हाथ में रहेगा जो की है आईशा मुनावर और और जिहां दोस्तों आपको बता दे कि बिग बोस ने मुनावर आईशा और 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 को ये पावर दिया है कि आप तिनों अपने से चूज करेंगे कि इस बार घर का कैप्टेन कौन बनेगा जहां बारी बारी से घर के सदस्यों को मोका दिया जाएगा कि इन तिनों कैप्टे बनेंगी अंकिता लोखंडे की इनकी दोस्ति तीनों के साथ काफी अच्छी है वही बतादे जहां इशा मालिया अंकिता लोखंडे को बड़ी बहन का दर्जा देती हैं वही ओरा के इनो वही ओरा से भी अंकिता का काफी अच्छा बॉंड है और मुनावर से तक प्या ही कहें मुनावर के भूरे समय में अंकिता लोखंडे एक धाल की तरह खड़ी थी बड़ आपको बता दे इन सारी गेमों के बाद एक बार फिर इशा और अभिशेक में फाइट होता हुआ नजर आएगा जिहां दोस्तों फाइट इतनी बढ़ जाती हैं कि दोनों एक बार फिर अपने फैमिली या परसनल अभियूस तक पहुच जाते हैं इसमें सामत इशा के साइट से बहुते हुए नजर आते हैं उन्होंने अभिशेक को थोड़ा बॉड़ी और घरवालों का क्या ओपीनियन होता है करें जहां बिग बॉक्वॉस के रूल की बात करें तो यहां पर कोई भी हाथ नहीं उठा सकतां दूसरे पर जहां अब शेक ने समर्थ पर हाथ उठाया है, वहां कही न कहीं अब इसा लगँगा जब भी कोई Big Boss में किसी के उपर हाथ उठाते हैं, वो घर से डारेक्ट बाहर हो जाते हैं. क्या आपको लगता है कि अब शेक ने जो किया समर्थ के साथ वो सही है या गलत है, आपको क्या लगता है ये हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा और ऐसे बिग बोस 70 की नए अपडेट के लिए देखना ना भुले बॉलिवूड हेल्प लाइन थाइंक यू